नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झामुमो ने ईडी को फिर दी वार्निंग, कहा चेतावनी समझने में देर की तो गंभीर परिणाम होंगे। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा झामुमो ने ईडी की कार्रवाई को एक बार फिर राजनीतिक से प्रेरित करार दिया है। झामुमो महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने मंगलवार को ईडी की कार्रवाई पर रोष जताते हुए कहा है कि इससे ज्यादा राज्य की जनता में आक्रोश है। ईडी ने अगर चेतावनी को समझने में देर की तो इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं। उन्होंने ईडी की कार्रवाई पर सवाल भी उठाए हैं। कहा है कि चुनावी वर्ष में अभी का समय काफी महत्वपूर्ण है। ईडी की कार्रवाई सार्वजनिक होने पर भी उन्होंने आपत्ति जताई। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार को परेशान किया जा रहा है। ईडी राज्य में भ्रम की स्थिति पैदा कर रही है। पिछले वर्ष 14 अगस्त को पहला समन किया गया था। उन्हें पता होगा कि इस दिन मुख्यमंत्री कितने व्यस्त रहते हैं। ईडी छापेमारी करती है लेकिन यह नहीं बताती है कि किसके यहाँ से क्या बरामद हुआ है। ईडी के साथ राजनीतिक लड़ाई लड़ने पर विवश किया जा रहा है। जैसा छत्तीसगढ़ और राजस्थान में किया गया वैसा ही झारखंड में किया जा रहा है। जेएसएससी में चार सौ चौरानवे पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। Jharkhand तकनीकी विशिष्ट योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया मंगलवार को Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा लिंक जारी किए जाने के साथ ही शुरू हो गई है। इस परीक्षा के माध्यम से चार सौ चौरानवे पदों पर नियुक्ति होगी, जिनमें 308 पद प्रखंड कृषि पदाधिकारियों के हैं। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 15 फरवरी निर्धारित की गई है। वहीं 17 फरवरी तक परीक्षा शुल्क का भुगतान होगा तथा 19 फरवरी तक फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड होगा। इस परीक्षा के माध्यम से सहायक अनुसंधान पदाधिकारी एवं समकक्ष के 8, पौधा संरक्षण निरीक्षक एवं समकक्ष के 26, अनुमंडल उद्यान पदाधिकारी एवं समकक्ष के 14, सांख्यिकी सहायक एवं समकक्ष के 28, प्रखंड कृषि पदाधिकारी एवं समकक्ष के 308, निरीक्षक विधिक माप विज्ञान के 28, भूतात्विक विश्लेषक के 30, सहायक अधीक्षक एवं समकक्ष के 46 तथा पर्यवेक्षक एवं समकक्ष के 4 एवं 2 बैकलॉग पदों पर नियुक्ति होगी। Jharkhand के सभी विश्वविद्यालय और कॉलेजों में चलेगा साइबर फ्रॉड जागरूकता अभियान। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ओर से युवाओं को वित्तीय धोखाधड़ी और साइबर फ्रॉड पर सतर्क करने के उद्देश्य से बड़ी पहल की जा रही है। इसके तहत वित्तीय साक्षरता कार्यक्रमों के अलावा राज्य के सभी विश्वविद्यालय और कॉलेजों में विद्यार्थियों के बीच निबंधन प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। इसका विषय है अपने आसपास वित्तीय धोखाधड़ी और साइबर फ्रॉड की कोई घटना और उससे बचने के उपाय। निबंध प्रतियोगिता में प्रतिभागी हिंदी या अंग्रेजी भाषा में अपनी बात लिख सकते हैं।
पलामू में पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के कार्यक्रम रद्द करने पर हाई कोर्ट नाराज। पलामू में पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री बाबा बागेश्वर धाम सरकार के 10 से 15 फरवरी 2024 के प्रस्तावित कार्यक्रम के संबंध में दाखिल हनुमंत कथा आयोजन समिति की रिट याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट में मंगलवार को सुनवाई हुई। मामले में जस्टिस आनंद सेन के कोर्ट ने पलामू के उपायुक्त की ओर से कानून व्यवस्था की समस्या बताकर एक बार फिर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के कार्यक्रम को रद्द करने को गंभीरता से लिया है। नाराज कोर्ट ने बुधवार को वर्चुअल मोड में राज्य के मुख्य सचिव एवं डीजीपी को उपस्थित होने का निर्देश दिया है। सुनवाई के दौरान प्रार्थी के अधिवक्ता की ओर से कोर्ट को बताया गया था कि हनुमंत कथा आयोजन समिति ने 3 जनवरी को उपायुक्त पलामू को बाबा बागेश्वर धाम के कार्यक्रम को लेकर डिटेल एक्शन प्लान दिया था। कोडरमा में छह साल के बच्चे का अपहरण। कोडरमा के झुमरी तिलैया शहर के देवी मंडप रोड स्थित शीतला माता मंदिर के समीप से एक छह वर्षीय बच्चे का अपहरण करने का मामला सामने आया है। जानकारी के अनुसार छह वर्षीय आर्यन राज पिता गोपी यादव को दो महिलाएँ पतंग दिलाने का झांसा देकर बाजार की तरफ ले गई और तब से वह गायब है। आर्यन के परिजनों ने बच्चे की अपहरण होने की शिकायत तिलैया थाना में लिखित रूप से की है। पुलिस ने अपहरण का मामला दर्ज कर लिया है। घटना सोमवार दोपहर दो बजे की बताई जा रही है। यात्री बनकर बस में चढ़े लुटेरे 18 लाख की लूट। Jharkhand में दिन दहाड़े लूट की वारदात सामने आई है। यहाँ तीन व्यापारियों से 18 लाख रुपए की लूट की गई। घटना मंगलवार सुबह उस वक्त हुई जब व्यापारी कोलकाता से रांची जा रहे थे। इसी दौरान चार लोगों ने बंदूक की नोक पर उनसे 18 लाख रुपए लूट लिए। पुलिस ने मामले की जानकारी देते हुए बताया है कि तीनों व्यापारी सोमवार रात को कोलकाता से बस में बैठे थे। बस कोलकाता से रांची जा रही थी। वहीं लूट की वारदात को उस वक्त अंजाम दिया गया जब दसम थाना क्षेत्र में राष्ट्रीय राजमार्ग 33 पर थी। पुलिस ने घटना की जानकारी देते हुए बताया है कि तीनों व्यापारी काम के सिलसिले में कोलकाता गए थे और वहां से पैसे लेकर वापस लौट रहे थे। बाबूलाल मरांडी ने ईडी की पूछताछ को लेकर सीएम पर साधा निशाना। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी को उनसे पूछताछ करने की इजाजत दे दी है। सीएम सोरेन ने ईडी को सूचित किया है कि वह 20 जनवरी को सीएम आवास पर आकर उनसे पूछताछ कर सकती है। इसे लेकर पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने उन पर तंज कसा है। बाबूलाल मरांडी ने अपने एक साक्षात्कार में कहा है कि हेमंत सोरेन की अकड़ कम होती नजर आ रही है। शायद उन्हें किसी ने समझाया होगा कि वह गलत रास्ते पर चल रहे हैं, इसलिए आखिरकार उन्होंने ईडी को पूछताछ के लिए अपने घर बुलाया है। भाजपा अध्यक्ष ने आगे कहा कि देश का कानून सबके लिए एक है। ईडी कानून के तहत ही पूछताछ करती है। जांच एजेंसी को कहीं गड़बड़ी दिखेगी तो वह पूछताछ या जांच कर सकती है। Jharkhand कोई अलग देश नहीं है, इसलिए पार्लियामेंट से पास कानून वहां भी समान रूप से लागू होता है।
Jharkhand में बदलेगा मौसम का मिजाज। कड़ाके की ठंड व शीतलहरी के बीच Jharkhand में मौसम का मिजाज बदलेगा। कोहरे से भी अभी राहत नहीं मिलने वाली है। सत्रह व अठारह जनवरी को राज्य में बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, सिमडेगा, रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज जिले में कहीं कहीं हल्के दर्जे की बारिश हो सकती है। वहीं उन्नीस जनवरी तक घने कोहरे को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। हालाँकि 22 जनवरी तक कोहरे से राहत मिलने वाली है। एमएस धोनी के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में मानहानि का केस। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में मानहानि का मुकदमा दायर किया गया है। यह मुकदमा उनके पूर्व बिजनेस पार्टनर मिहिर दिवाकर और दिवाकर की पत्नी सौम्या दास द्वारा दायर किया गया। दिवाकर और दास ने 2017 के अनुबंध के कथित उल्लंघन के संबंध में धोनी और उनकी ओर से काम करने वाले लोगों को उनके खिलाफ मानहानि कारक आरोप लगाने से रोकने के लिए निर्देश देने की मांग की है। यह अनुबंध धोनी और दिवाकर और दास की स्वामित्व वाली कंपनी आर्का स्पोर्ट मैनेजमेंट के बीच हुआ था। यह अनुबंध भारत और विश्व स्तर पर क्रिकेट अकादमियों की स्थापना के लिए था। इटली को पाँच एक से रौंदकर भारतीय महिला टीम सेमीफाइनल में। Jharkhand की राजधानी रांची में चल रहे एचआईएफ महिला हॉकी क्वालिफायर में इटली को पाँच एक से हराकर भारत ने शान से सेमीफाइनल में प्रवेश किया है। अब भारत का मुकाबला गुरुवार को जर्मनी से होगा। दूसरे सेमीफाइनल में जापान की भिड़ंत अमेरिका से होगी। बता दें, भारत ने मैच के पहले ही मिनट में पेनल्टी कॉर्नर हासिल किया और उदिता ने उसे गोल में बदलकर टीम को बढ़त दिला दी। इसके बाद भारत ने भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। भारत की बेटियों ने कमाल का प्रदर्शन किया और अधिकतर समय गेंद अपने कब्जे में रखी। भारत ने इटली को एक भी पेनल्टी कॉर्नर बनाने का मौका नहीं दिया। कोयला कारोबारी इजहार अंसारी हजारीबाग से अरेस्ट। कोल लिंकेज केस में ईडी ने कोयला कारोबारी इजहार अंसारी को अरेस्ट कर लिया है। बताया जा रहा है कि शाम सात बजकर पचास मिनट पर इनकी गिरफ्तारी हुई है। हालाँकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। ईडी के अधिकारियों ने मंगलवार की सुबह से हजारीबाग और रामगढ़ स्थित ठिकानों पर छापेमारी की है। हजारीबाग के लोह सिंघना थाना क्षेत्र स्थित कोयला कारोबारी इजहार अंसारी के ठिकानों पर ईडी ने दूसरे बार छापेमारी की। ईडी की टीम सुबह सात बजे कोयला व्यवसायी इजहार अंसारी के आवास पर पहुँच गई थी। ईडी के आठ सदस्यीय टीम ने छापेमारी की है। सरना संगठनों का डिलिस्टिंग के खिलाफ तीस को धरना। आदिवासी संगठनों की संयुक्त बैठक मंगलवार को हुई। आयोजन केंद्रीय सरना समिति, क्षेत्रीय पढ़ा समिति, राजीव पढ़ा प्रार्थना सभा और आदिवासी अधिकार मंच ने संयुक्त रूप से किया है। अध्यक्षता मंच के अध्यक्ष प्रफुल्ल लिंडा ने की। इस दौरान डिलिस्टिंग की मांग का विरोध किया गया और निर्णय हुआ है कि धर्म आस्था के नाम पर जनजाति सुरक्षा मंच द्वारा आदिवासियों के संवैधानिक अधिकारों में अड़चना पैदा करने की कोशिश के खिलाफ अभियान व आंदोलन चलाया जाएगा। सहमति बनी है कि 30 जनवरी को डिलिस्टिंग के विरोध में संयुक्त संगठनों के द्वारा राजभवन के समीप धरना दिया जाएगा और राज्यपाल को स्मारक पत्र सौंपा जाएगा। 11 फरवरी को कुर्मी को एसटी बनाने का होगा विरोध। कुर्मियों के द्वारा एसटी सूची में शामिल किए जाने की मांग दोबारा उठने से झारखंड की सियासत गर्म हो गई है। मांग के विरोध में सभी आदिवासी संगठन गोलबंद हो गए हैं। इसी को लेकर मंगलवार को विभिन्न आदिवासी संगठनों की बैठक करमटोली स्थित धुमकुड़िया में हुई और एक मंच पर आकर 11 फरवरी को पैदल पद यात्रा निकालने का निर्णय हुआ है। कुर्मियों की एसटी सूची में शामिल करने की मांग के विरोध में सुबह 10 बजे से मोराबादी मैदान से बिरसा चौक तक पद यात्रा निकाली जाएगी। पूर्व मंत्री सह आदिवासी महासभा के संयोजक देव कुमार धान ने कहा है कि कुर्मी महतो कभी आदिवासी नहीं थे और वे नॉर्थ बिहार व अन्य इलाकों से झारखंड में आकर बसे हैं। Jharkhand प्रोन्नत नियमावली के ड्राफ्ट की प्रतियाँ जलाएँगे शिक्षक। झारखंड के प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षक 28 जनवरी को झारखंड प्रोन्नति नियमावली 2024 के ड्राफ्ट की प्रतियाँ जलाएँगे। वहीं ड्राफ्ट के विरोध में 17 फरवरी को मुख्यमंत्री आवास का घेराव भी करेंगे। झारखंड प्रगतिशील शिक्षक संघ के अध्यक्ष आनंद किशोर साहू और महासचिव बलजीत कुमार सिंह ने इसकी घोषणा की है। संघ की ऑनलाइन बैठक में इस पर निर्णय लिया गया। बैठक में झारखंड प्रारंभिक शिक्षक प्रोन्नति नियमावली 2024 को सिरे से खारिज किया गया। ड्राफ्ट जारी होने के बाद झारखंड प्रगतिशील शिक्षक संघ ने चरणबद्ध आंदोलन करने की घोषणा की है। आंदोलन में 18 जनवरी को सभी जिला कमेटी अपने प्रखंड और जिले के सभी शिक्षकों से संगठनिक स्तर पर नियमावली के विरोध में सुझाव देने को कहा गया है। मुख्यमंत्री ईडी को घर में बुलाती है और पार्टी नेता दे रहे धमकी बीजेपी। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य के बयान पर भाजपा प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। वर्मा ने कहा है कि एक तरफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आठवें नोटिस के बाद ईडी को पूछताछ के लिए अपने पास ही बुलाना चाहते हैं, दूसरी ओर उनकी पार्टी के वरिष्ठ नेता महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ईडी को धमकी भी दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि ऐसे में तो मुख्यमंत्री को कैबिनेट से यह भी निर्णय कर लेना चाहिए कि राज्य के किसी व्यक्ति को पूछताछ के लिए अधिकारी अपने ऑफिस में नहीं बुलाए, अधिकारी पूछताछ के लिए घर जाए, क्योंकि कानून की नज़र में सब बराबर हैं। जब अपराध के लिए सजा सबके लिए बराबर है तो फिर कानूनी प्रक्रिया भी बराबर होनी चाहिए। आंगनबाड़ी केंद्रों को दिए जाएँगे बेंच, डेस्क, पोशाक व किट। झारखंड के आंगनबाड़ी केंद्रों के बच्चे अब बेंच डेस्क पर बैठेंगे। राज्य सरकार सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में बेंच डेस्क उपलब्ध कराएगी। वहीं सरकारी स्कूलों के तर्ज पर आंगनबाड़ी के बच्चों को भी पोशाक, जूता, मोजा और स्कूल किट दिया जाएगा। स्कूल किट के अंतर्गत रीडिंग व राइटिंग किट भी दिए जाएँगे। ये योजनाएँ अगले वित्तीय वर्ष से शुरू की जाएगी। इसकी जानकारी महिला बाल विकास व सामाजिक सुरक्षा विभाग के सचिव कृपानंद झा ने दी है।
वे सूचना भवन में मंगलवार को विभाग की उपलब्धियों और भावी योजनाओं की जानकारी दे रहे थे। कृपानंद झा ने कहा है कि Jharkhand में 50 से 60 वर्ष के अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लोगों को वृद्धावस्था पेंशन का लाभ मिलना है। चार साल में महिला आयोग का गठन नहीं कर पाई सरकार, लुइस मरांडी। पूर्व मंत्री लुइस मरांडी ने भाजपा प्रदेश कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में कहा है कि चार वर्षों से सरकार जनता की आँख में धूल झोंक रही है। न महिला आयोग का गठन हुआ और न ही समाज कल्याण विभाग में आंगनबाड़ी केंद्र की सेविका सहायिका को किसी भी तरह का यूनिफॉर्म उपलब्ध हो पाया। डॉक्टर लुइस मरांडी ने कहा है कि बढ़े हुए कुपोषण को रघुवर सरकार में बहुत हद तक कंट्रोल किया गया था, लेकिन आज कुपोषण दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है। रघुवर दास की सरकार में पोषण सखी का नियुक्ति हुई थी और वे सभी अपनी सेवाएँ भी दे रही थी, लेकिन जैसे ही हेमंत सोरेन सरकार आई, उन्होंने पोषण सखी की नियुक्तियाँ रद्द कर दी। साथ ही जो काम कर रही थी उन्हें नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। डॉक्टर मरांडी ने कहा कि रघुवर सरकार में मुख्यमंत्री सुकन्या योजना शुरू हुई थी, उसे इस सरकार ने सिर्फ नाम बदलकर सावित्रीबाई फुले योजना शुरू कर वाहवाही लूट रही है। ईडी के समन पर हाजिर नहीं हुए सीएम के प्रेस सलाहकार। सीएम हेमंत सोरेन के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद पिट्टू ईडी के समन पर मंगलवार को पूछताछ के लिए हाजिर नहीं हुए। Jharkhand के माइनिंग घोटाले और उससे संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में उन्हें बयान दर्ज कराने के लिए हाजिर होने को कहा गया था। इसके पहले इसी मामले में साहिबगंज के डीसी राम निवास यादव और सीएम हेमंत सोरेन के करीबी माने जाने वाले आर्किटेक्ट विनोद सिंह भी ईडी के समन पर हाजिर नहीं हुए। हालाँकि विनोद सिंह ने ईडी को पत्र भेजकर परिवार में एक सदस्य की बीमारी का हवाला देते हुए एक हफ्ते का वक्त मांगा है। Jharkhand में 8000 से ज़्यादा बैंक खातों पर लगाई गई रोक। Jharkhand में कथित रूप से साइबर अपराधियों से जुड़े आठ हज़ार छह सौ चौहत्तर बैंक खातों पर रोक लगा दी गई है। इन खातों के अवैध गतिविधियों में इस्तेमाल होने की आशंका थी। अपराध जाँच विभाग के एक अधिकारी ने मंगलवार को यह जानकारी दी है। अधिकारी ने बताया है कि जिन खातों पर रोक लगाई गई उनमें सबसे ज़्यादा 2002 खाते देवघर जिले में हैं। इसके बाद ग्यारह सौ तिरासी खाते धनबाद और नौ सौ उनसठ खाते रांची में हैं। जमशेदपुर को तीन नई सौगात। जमशेदपुर में सिटी ट्रांसपोर्ट सिस्टम विकसित किया जाएगा। इसको लेकर बृहद प्रोजेक्ट तैयार किया गया है, जिसमें एक से दूसरी जगह तक जाने के लिए वाहन का इंतजाम किया जाएगा। इससे शहर में यातायात व्यवस्था बेहतर होगी। प्रोजेक्ट में छह स्थानों को चिन्हित कर अलग अलग पॉइंट तैयार किए गए हैं। जमशेदपुर अक्षेस के लिए सीएमसी ने डीपीआर तैयार कर लिया है। सभी बस और ऑटो स्टैंड में पीने के पानी की व्यवस्था और ई रिक्शा के लिए चार्जिंग पॉइंट भी लगाने का प्रस्ताव है।
हेमंत सरकार ने ट्रांसजेंडरों के लिए सुध। राज्य की हेमंत सोरेन सरकार ने ट्रांसजेंडरों की सुध ली है। Jharkhand में ट्रांसजेंडरों के उत्थान के लिए बोर्ड का गठन किया जाएगा। इसके साथ ही हर जिले में उपायुक्त की अध्यक्षता में कमेटी का गठन भी किया जाएगा। वर्तमान में ट्रांसजेंडरों को ओबीसी टू का दर्जा दिया गया है और विभाग उनके उत्थान के लिए एक समेकित योजना तैयार कर रहा है। मंगलवार को ये जानकारी महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के सचिव कृपानंद झा ने सूचना एवं जनसंपर्क निदेशालय के कॉन्फ्रेंस हॉल में पत्रकारों को दी। उन्होंने कहा है कि विभागीय स्तर पर सामाजिक उत्थान की दिशा में मुख्यमंत्री के दिशा निर्देश पर विभिन्न स्तर पर सामाजिक सुरक्षा के तहत कार्य किए जा रहे हैं। Jharkhand के उल्दा वैष्णो देवी धाम में भी 22 जनवरी को मनेगा दीपोत्सव। अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाले राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा उत्सव को लेकर पूरे देश में जश्न का माहौल है। देश भर के राम मंदिर में इसको लेकर विशेष तैयारी की जा रही है। इस अवसर पर गालूडीह के उल्दा में स्थित वैष्णो देवी धाम परिसर में स्थित राम मंदिर में दीपोत्सव का आयोजन किया जाएगा। मंदिर कमेटी की ओर से एक हजार एक दिए जलाए जाएंगे। इसके अलावा भजन कीर्तन का आयोजन भी होगा। वहीं मंदिर कमेटी द्वारा मंदिर परिसर में एचडी डिस्प्ले स्क्रीन लगाकर इसके माध्यम से अयोध्या में राम मंदिर उद्घाटन समारोह को लाइव प्रसारण की योजना बनाई गई है। नाबालिग लड़की का अपहरण कर दुष्कर्म का मामला। पश्चिमी सिंहभूम जिले के कुमारडोंगी थाना क्षेत्र के एक गांव में आठ बच्चों के पिता द्वारा तेरह वर्षीय नाबालिग को दो दिनों तक अपहरण कर दुष्कर्म करने का मामला प्रकाश में आया है। कुमारडोंगी थाना के पुलिस की लापरवाही के कारण 11 जनवरी को पोक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया। पीड़िता की उसी दिन सदर अस्पताल में मेडिकल जांच कराई गई, परंतु घटना के छह दिन बीत गए पर न्यायालय में एक का बयान दर्ज नहीं किया गया। दुराचार के आरोपित पर किसी तरह की पुलिस कार्रवाई नहीं किए जाने से पीड़ित परिवार जान से मारने की धमकी के बाद से डर कर चाईबासा के तांबू में संबंधित के घर में शरण लिए हुए हैं। घटना 8 जनवरी की शाम की है। लोबिन हेम्ब्रम अब भाजपा के साथ। अपनी ही सरकार की आलोचना करने वाले सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के बोरियो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम अब खुलकर भाजपा के साथ आ गए हैं। साहेबगंज में सोहराई मिलन समारोह में वे भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के साथ हुए समारोह में भाजपा के कई नेता मौजूद थे। लोबिन की नाराजगी छिपी नहीं। वे हेमंत सरकार की नीतियों के खिलाफ बोलने का कोई मौका नहीं चूकते। विधानसभा के भीतर भी वे सरकार के खिलाफ खुलकर नाराजगी का इजहार करते हैं। हालांकि पूर्व में कभी वे भाजपा के साथ खुलकर सामने नहीं आए, लेकिन अब उन्होंने अपना पैतरा बदल लिया है। वे झामुमो के लिए महत्वपूर्ण संथाल परगना में सक्रिय हैं। उनकी तैयारी आगामी चुनावों में Jharkhand मुक्ति मोर्चा को उसके अभेद गढ़ में झटका देने की है। धन्यवाद।